आईसीएआई जो रिलैक्सेशन प्रोवाइड किए इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। वीडियो को स्किप नहीं करना है। अभी जो लोग सीए फाउंडेशन पास आउट किए हैं, इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, चाहे डायरेक्ट एंट्री रूट से या फाउंडेशन रूट से, या जो जो लोग CA intermediate both group pass out किए और फाइनल कोर्स में रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं या कर चुके, उनके लिए वीडियो है। ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। सिंपल सा बात बोल रहे हैं, सीए इंटरमीडिएट में हो या सीए फाइनल में हो, सारे स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है। क्या फाउंडेशन वाले वीडियो को स्किप कर सकते हैं? मत करना है स्किप, आगे चल करके आपको भी बेनिफिट मिलेगा। बाकी आप करना चाहो आज के डेट में तो कर लीजिए स्किप। सीए फाउंडेशन कोर्स में स्कॉलरशिप नहीं मिलता, इंटरमीडिएट से मिलता है, या फाउंडेशन पास आउट करके इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन कर लो, या डायरेक्ट एंट्री के थ्रू आप सीए इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो, या सीए इंटरमीडिएट पास आउट करके सीए फाइनल कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, then आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगा, सबको मिलेगा। लेकिन एक कंडीशन है, स्कॉलरशिप में अप्लाई करना बच्चों का खेल है, लेकिन आप लोग इतना कंफ्यूज रहते हो, इतना कंफ्यूज रहते हो, तरह तरह के यूट्यूब पे वीडियो देखते हो, सही वीडियो आपके पास नहीं आ पाता है। तो आपको लाइव डेमो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी बता देंगे, कैसे स्कॉलरशिप मिलेगा, क्या-क्या चीज चाहिए स्कॉलरशिप में अप्लाई करने से पहले, सब कुछ पूरा इंफॉर्मेशन दे देंगे इस वीडियो में। जैसे ही आप फाउंडेशन पास करके इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करते हो या डायरेक्ट एंट्री रूट से, जैसे ही रजिस्ट्रेशन कंफर्म होता है, जिस दिन से कंफर्म होता है उस दिन से नाइन मंथ के अंदर में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना होता है। जैसे ही नाइन मंथ चला जाता है, एक दिन भी आगे चला जाएगा, आप लोग स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई ही नहीं कर सकते हो। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं। और सेम कंडीशन है सीए फाइनल कोर्स में, जैसे ही रजिस्ट्रेशन करोगे नाइन मंथ के अंदर में आपको अप्लाई करना पड़ेगा स्कॉलरशिप के लिए, तभी स्कॉलरशिप मिलेगा, अदरवाइज आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई ही नहीं कर सकते। यानी कि अभी जो बच्चे फाउंडेशन कोर्स में पास किए हैं और जो बच्चे इंटरमीडिएट बोथ ग्रुप क्लियर किए, फाइनल में गए, तो क्या स्कॉलरशिप के लिए अभी टाइम है? अभी आराम से टाइम है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो और इसका बेनिफिट उठा सकते हो। यानी कि नीड बेस्ड स्कॉलरशिप में अगर इंटरमीडिएट वाले, चाहे डायरेक्ट एंट्री से हो या फाउंडेशन रूट से हो, इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन, सारे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। बट कंडीशन ये है कि आपके पेरेंट्स का एनुअल इनकम तीन लाख से कम होना चाहिए। तीन लाख होगा चल जाएगा, इससे कम होगा then चल जाएगा। अगर जैसे ही एनुअल इनकम तीन लाख से कम होता है, आप लोग अप्लाई कर दीजिए। क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं स्कॉलरशिप के लिए, पंद्रह सौ पर मंथ मिल जाएगा। सेम कंडीशन है सीए फाइनल वालों के लिए, अगर आपके पेरेंट्स का एनुअल इनकम तीन लाख या इससे कम है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सीए फाइनल कोर्स में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और साथ में नाइन मंथ के अंदर में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहला चीज आपके पास होना चाहिए सीए का मेंबरशिप नंबर। किसी सीए से बात करो, उनसे मेंबरशिप नंबर ले लो और उनको बोलो कि जैसे ही आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करोगे तो वहां से वो चेक करके अप्रूवल कर दे। तो यानी कि मेंबरशिप नंबर चाहिए ही चाहिए। गूगल पे सर्च कर लेना सीए ऑफिस और सीए से बात कर लेना, जान पहचान नहीं है तो सीए का मेंबरशिप नंबर चाहिए ही चाहिए, इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। इसके अलावा क्या चाहिए, पेरेंट्स का पैन कार्ड चाहिए। पैन कार्ड आपका नहीं चाहिए, पेरेंट्स का चाहिए, वहां से एनुअल इनकम चेक किया जाएगा। इसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट देना पड़ेगा और साथ में कैंसल्ड चेक। अब ये कैंसल्ड चेक क्या होता है, इसके बारे में भी डाउट आता है तो थोड़ा सा रिसर्च कर लो, यूट्यूब पे सर्च कर लो कैंसल चेक कहते हैं किसको है। आपका जो बैंक अकाउंट, जिसमें भी अकाउंट है, उस बैंक का चेकबुक होगा, नहीं है तो उस ब्रांच पे जाओगे, बोलोगे हमें अपना चेकबुक चाहिए, वो चेकबुक आपको दे देंगे और चेकबुक पे क्या लिख कर देना, लिख देना कैंसल्ड, और उसको अपलोड कर देना, अपलोड कर, बस इतना ही काम है। कैंसल चेक का मतलब यह हुआ चेकबुक पे लिख देना, एक पेज फाड़ लेना, उस पे कैंसल्ड कैंसल्ड लिख करके अपलोड कर देना, इतना सा काम है। क्या है, पहला चीज होना चाहिए सीए का मेंबरशिप नंबर, और जब आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करोगे तो सबसे पहले सीए अप्रूवल करेगा, उसके बाद आईसीएआई अप्रूवल करेगा। तो सीए का मेंबरशिप नंबर, दूसरा पेरेंट्स का पैन कार्ड, तो पेरेंट्स का पैन कार्ड अपलोड करोगे, लिखोगे पेरेंट्स का पैन कार्ड का डिटेल, माफ कर, पेरेंट्स का मतलब ये होता है पापा या मम्मी, दोनों में से किसी का पैन कार्ड नंबर चाहिए। I hope कि डाउट क्लियर हो गया। इसके बाद आपको, आपको स्कॉलरशिप चाहिए ना, तो आपका अपना बैंक अकाउंट होना चाहिए। जब आपका बैंक अकाउंट है तो आपके पास चेकबुक भी होना चाहिए। नहीं है चेकबुक, चेकबुक के बिना अप्रूवल भी नहीं होगा, ये बात याद रखना। तो जाओ ब्रांच पे, आपका जिस भी अकाउंट्स है, जो भी बैंक में अकाउंट्स होगा, उस ब्रांच पे जाना, बोलना कि हमें चेकबुक चाहिए, तो वो चेकबुक दे देंगे। हो सकता है किसी किसी ब्रांच पे जाओगे ना तो एक मंथ का समय ले लेगा, तो आप लोग को एक मंथ वेट करना पड़ेगा, इसके बाद चेकबुक मिल जाएगा। तो उसमें क्या करना, एक पेज, एक चेकबुक को फाड़ना, उस पर कैंसल्ड लिख देना, अपलोड कर देना, यही होता है कैंसल्ड चेक। चाहे आप सीए इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर चुके हो और या सीए फाइनल कोर्स में, आपका पेरेंट्स का एनुअल इनकम 3 लाख या इससे कम होगा, then आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। और साथ में रजिस्ट्रेशन करने के 9 मंथ के अंदर में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे ही इससे बात करोगे अप्लाई, आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर ही नहीं सकते। 1500 पर मंथ मिलेगा, देर नहीं करना है, जल्द से जल्द आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है। आपके मन में डाउट आ सकता है, क्या आपने लाइव डेमो वीडियो बना रखा है स्कॉलरशिप के लिए कैसे अप्लाई करना, जिसका जवाब है जी हाँ, मैंने लाइव डेमो पूरा प्रोसेस बता रखा है कैसे आप लोग को स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देखो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। नोट करो, ध्यान से नोट करो, एक बार लास्ट में फिर से बोल दे रहे हैं, ये सब चीज में से एक भी चीज नहीं होगा आप अप्लाई ही नहीं कर सकते। पहला सीए का मेंबरशिप नंबर, दूसरा पेरेंट्स का पैन कार्ड, तीसरा आपको अपना बैंक अकाउंट, चौथा कैंसल्ड चेक। यानी कि इतना चीज आपके पास है, 5 मिनट में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को देखो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।